नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं dtlaxmidrvineet और आज हम बात करने जा रहे हैं cetirizine टैबलेट की रिव्यू के बारे में। आपने, मैंने, हम सबने कभी ना कभी ये cetirizine की दवाई खाई ज़रूर होती है लाइफ में। तो आज हम इसी दवाई के बारे में बात करने जा रहे हैं, मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं कि इसके यूजेस क्या हैं, डोजेस क्या हैं, रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, and of course we are going to talk about what are the side effects of cetirizine tablet. तो कहीं मत जाइएगा, बने रहिए इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहली बात करते हैं कि ये जो cetirizine टैबलेट है ये कौन सी क्लास की ड्रग है। तो ये जो टैबलेट है वो एंटी हिस्टामीन्स होती हैं। जी हाँ, एंटी हिस्टामीन्स क्या होते हैं? ये एंटागोनिस्ट होते हैं हिस्टामीन के। हिस्टामीन्स आर द न्यूरोट्रांसमीटर। जी हाँ, जब आपको एलर्जी होती है तो ये हिस्टामीन सिक्रीट होता है आपके बॉडी में और जो इन्फ्लेमेशन का एक्शन है वो देता है। और cetirizine जो है एंटी हिस्टामीन है तो वो उसके एक्शन को रोकती है। चलिए अब बात करते हैं इसका यूज कहाँ कहाँ करते हैं। जैसा कि आप समझ ही गए हैं कि जितनी भी एलर्जिक रिएक्शंस हैं, मतलब आपकी आंखों से पानी आना, नाक से पानी आना, आंखों में नाक में ईचिंग होना, छींकें आना, उन सब में ये मेडिसिन दी जाती है। उन सभी चीज़ों में ये मेडिसिन कारगर है। इसके अलावा आपकी स्किन पे जब रैशेज हो जाते हैं वहाँ भी ये मेडिसिन दी जाती है। चत्ते चत्ते उड़ जाते हैं, लालपन आ जाता है, वहाँ ये मेडिसिन दी जाती है। ये जो है एक्जिमा में भी यूज़ होती है, डर्मेटाइटिस में भी यूज़ होती है। ये जो मेडिसिन है ये सभी तरह के लाल चत्ते होना, रेनी नोज होना, इन सब में दी जाती है। आपके स्किन में बड़े बड़े धब्बे बन गए वहाँ दी जाती है। तो ये मेडिसिन बेसिकली जितनी भी एलर्जिक रिएक्शंस हैं उनमें ये दी जाती है। रेनी नोज हो गई, आपकी आईज से पानी आना, वाटरली आईज हो गई, ईचिंग हो गई, इन सब में ये मेडिसिन दी जाती है। चलिए अब हम बात करते हैं रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की। तो ये जो ड्रग है, ये मेडिसिन है, ये बाय माउथ ली जाती है, मुंह के माध्यम से ली जाती है। आपको खाना खाने के बाद लेनी होती है ये मेडिसिन, पानी के साथ लेनी है। इसके अलावा एक और चीज़ है जो मैं बताना चाहूँगी, डोजेस। डोजेस की जो बात है वो ऐसी है कि ये जो मेडिसिन है फाइव एम जी और टेन एम जी के डोज में मिलती है और इसका इफेक्ट जो है एक घंटे के अंदर शुरू हो जाता है। जो ऑनसेट ऑफ एक्शन है वो बीस मिनट से चालीस मिनट तक का है और ये मेडिसिन जो है चौबीस घंटे तक आपको जो है अपना असर रखती है। अगर आपने ये मेडिसिन ली है तो ट्वेंटी फोर आवर्स तक डेफिनेटली इस मेडिसिन का असर आपके बॉडी में रहेगा। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं cetirizine टैबलेट के डोजेस के बारे में। डोजेस मैंने आपको बता दिए हैं फाइव एम जी और टेन एम जी, और डिपेंड करता है कि आपका डॉक्टर किस हिसाब से प्रिस्क्राइब करता है। मार्केट में ये कहीं कहीं पे ट्वेंटी एम जी भी मिलती है। यूके में अगर आप देखें तो यूके में ट्वेंटी एम जी की भी ड्रग अवेलेबल है और वो डिपेंड करता है कि आपका डॉक्टर कैसे देता है। डॉक्टर आपकी कंडीशन देखता है, डिसीज कंडीशन देखता है, आपका बॉडी वेट देखता है और फिर उस बेसिस पे आपको ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है।
तो दोस्तों ये हो गया इस मेडिसिन का डोज। अब चलिए बात करें कॉमन side effects पे। सबसे पहला है स्लीपिंग। बहुत सारे लोग बोलते हैं, आपने भी सुना होगा, मैंने cetrizine खाई है मुझे नींद जैसा लग रहा है, मैंने cetrizine खाई है मुझे नींद आ रही है, मेरा सिर भारी लग रहा है। ये इसका कॉमन side effect है जो बहुत देखने को मिलता है। इसके अलावा है ड्राई माउथ, आपका मुंह जो है वो बार बार सूखने लगता है, आपको प्यास ज़्यादा लगती है। हेडेक, कुछ लोगों को इस मेडिसिन की वजह से सिर भारी लगने लगता है, हेडेक होता है। इसके अलावा चौथा जो बहुत कॉमन है वो है एब्डोमिनल पेन, जो कि बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलता है। पेट में दर्द होना शुरू होता है जो बच्चों में ज़्यादातर देखने को मिलता है। एक रेयर जो इसका side effect है वो है कार्डियक प्रॉब्लम। जी हाँ, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम नहीं होती है, ये रेयर है, ये जो प्रॉब्लम है बहुत ही कम लोगों को ये देखने को मिलता है, वो है कार्डियक फेलियर। वो भी इस दवा का side effect है जो बहुत रेयर है। चलिए ये हो गया इसके यूजेस, side effect. अब हम और एक बात कर लेते हैं कि ये दवा क्या प्रेगनेंसी में ली जा सकती है। तो डेफिनेटली ये दवा प्रेगनेंसी में तो सेफ है। Use in pregnancy appears to be safe, बिल्कुल सेफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप प्रेगनेंसी में ये दवा डॉक्टर्स के माध्यम से महिलाओं को दी जाती है। लेकिन एक बहुत ज़रूरी बात है कि ये ब्रेस्ट फीडिंग में सेफ नहीं है, वहाँ ये दवा नहीं दी जाती है, वहाँ इसको सेफ नहीं माना गया है। So but the use during breast feeding is not recommended, तो वहाँ पर ये रिकमेंड नहीं की जाती है। चलिए दोस्तों, ये थी आज की सारी जानकारी। इसका mechanism of action एक बार मैं और बता देती हूँ। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, ये एंटी हिस्टामाइन है। तो ये एंटी हिस्टामिन जो होते हैं ये क्या करते हैं, ये एच वन जो रिसेप्टर होते हैं उनको ब्लॉक करते हैं और अपना एक्शन शो करते हैं। ये एंटागोनिस्ट हैं हिस्टामिन के। Blocking histamine H one receptor is the mode of action और mechanism of action of cetirizine tablet. चलिए ये थी सारी कहानी cetrizine टैबलेट की जो आपने हमेशा लाइफ में कभी ना कभी खाई होगी। Thanks for watching this video. Please share with your friends and family. Share करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके और ये इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंच सके। अगेन एक यहाँ पर मैं बात बोलना चाहूँगी, कोई भी मेडिसिन आपके डॉक्टर की सलाह से ही लें, बिना डॉक्टर की सलाह के मेडिसिन ना लें। ये सारी जानकारी सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए दी गई है।
अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों। Thanks for watching this channel, please subscribe this channel. और फिर से मैं कह रही हूँ, ये सारी जानकारी एजुकेशन पर्पस के लिए ही है। Please go and consult with your doctor and then take this medicine. बिना उनके कंसल्ट किए आप ये मेडिसिन ना लें। अपना ध्यान रखिए सब लोग। Stay healthy, stay happy, stay fit, wear mask, social distancing रखें, मास्क पहने, हैंड सैनिटाइजर का यूज़ करें और अच्छी अच्छी सी लाइफ जिएं, स्माइल करें, हैप्पी रहें, एक दूसरे की हेल्प करें। हेल्पिंग जो नेचर होता है वो दुनिया में सबसे बड़ी क्वालिटी है जो आप में डेवलप होनी चाहिए। अपना ध्यान रखिएगा सभी लोग। नमस्कार, take care everyone, bye bye.